नमस्कार, आप Today Bihar News देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। Bihar में कोरोना का कहर लगातार बढ़ते जा रहा है। एक और नया अपडेट आया है, पांच नए मरीजों में कोरोना वायरस के लक्षण की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अब Bihar में कुल कोरोना Positive मरीजों का आंकड़ा तीन सौ छियासठ पर पहुंच गया है, जो Bihar के लिए बेहद ही चिंतनीय है। Bihar में कोरोना का आंकड़ा लगातार बढ़ते जा रहा है। Sitamarhi में एक नया मामला आया है जिसका एसकेएमसीएच में जांच हुआ था और जांच रिपोर्ट आ गया एसकेएमसीएच से, जिसके बाद Sitamarhi के इलाके में भी हड़कंप मच गया है। जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया है। बताया जा रहा है कि जो कोरोना का संक्रमित मरीज है वह गाजियाबाद से पास के जरिए Sitamarhi आया था और साथ ही कोरोना अपने साथ लाया था। तो अब Bihar में कोरोना के आंकड़े बढ़ गए हैं। रात के आठ बज के तीस मिनट हो रहे हैं और इस वक्त तक के जो सबसे बड़ी अपडेट हम आपको दे रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग के द्वारा जारी की गई अपडेट है। तीन सौ छियासठ मरीजों में कुल कोरोना वायरस के लक्षण की पुष्टि हुई है। लेटेस्ट जो अपडेट है, स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव संजय कुमार ने जो अपडेट जारी किया है, ट्वीट कर बताया है कि Bihar में पांच नए और मरीजों में कोरोना वायरस के लक्षण का पुष्टि हो गया है। तो Bihar के जहानाबाद में तीन मरीज मिले हैं, बक्सर में एक और Munger में एक, यानी कि आज कुल अब तक तीन सौ छियासठ पर आंकड़ा पहुंच चुका है कोरोना के मरीजों का Bihar में। तो Bihar में जिस तरह से कोरोना का कहर बढ़ते जा रहा है, बेहद ही चिंता का विषय है। लोगों को लॉकडाउन का पूर्णतः पालन करना चाहिए, आपको भी अपने घरों में रहना चाहिए ताकि कोरोना का संक्रमण आप किसी के संपर्क में न आए और आप में नहीं फैले। जिस तरह से Bihar में कोरोना का आंकड़ा बढ़ते जा रहा है, कोरोना का चयन सूबे के नए नए जिलों से जुड़ता जा रहा है, वो बेहद ही चिंता का विषय है। और Bihar में कल एक साथ चौसठ, माफी चाहता हूँ, उनहत्तर मरीजों में कोरोना वायरस के लक्षण की पुष्टि हुई थी, जो कि अब तक का सबसे बड़ा आंकड़ा था। और आज Bihar में अब तक जो लगातार नए मरीजों में पुष्टि हुई है, बीस नए मरीजों में अब तक कोरोना की पुष्टि हो गई है। तो आप अपने घरों में रहें और घरों से ही बैठे देखते रहिए Today Bihar News को। यहां हम आपको देंगे देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के साथ ही कोरोना से सबसे लेटेस्ट अपडेट, सबसे पहले, सबसे सटीक।